Hey guys welcome back to the channel. आज मैं शेयर कर रही हूँ एक sleeve design का ट्यूटोरियल जो कि मैंने बनाया है इस v neck blouse के लिए, जो मैंने लास्ट टाइम शेयर किया था। इसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। तो आप स्टार्ट करते हैं ड्राफ्टिंग। इसके लिए मैंने एक पेपर को डबल फोल्ड कर दिया है इस तरीके से, और यहाँ पर मैं मार्क करूँगी जो टोटल लेंथ में ले रही हूँ सेवन इंच। इसके बाद यहाँ पर देखिए मैं पाँच इंच पे फिटिंग का मार्क लगा रही हूँ। यहाँ पर तीन इंच पे मैंने मार्क किया है ऊपर साइड से, और यहाँ भी एक लाइन ड्रॉ कर दूँगी और यहाँ पर इस लाइन को मैं ज्वाइन कर दूँगी इस फाइव इंच वाले मार्क से। यहाँ पर देखिए मैं जो नॉर्मल स्लीव का पैटर्न होता है वो मार्क करके इसे मैं कट कर लूँगी। यहाँ पर अभी मैंने सीविंग अलाउंस ऐड नहीं किया है। जब हम इसकी फैब्रिक पे cutting करेंगे तो हम सीविंग अलाउंस साथ में ऐड करेंगे। यहाँ देखिए इस तरह इसको ओपन करने के बाद मैंने बीच में एक लाइन इस तरह मार्क कर दी है, और मार्क करने के बाद यहाँ पर तीन पॉइंट्स पे पाँच, दस और पंद्रह सेंटीमीटर पे मैं मार्क कर रही हूँ। तीनों मार्क्स पर इस तरह हम हॉरिजॉन्टल लाइंस मार्क कर लेंगे और यहाँ पर देखिए इन लाइंस को ये सेंटर जो पॉइंट है उससे इस तरह से हम मिला देंगे। लाइंस को ज्वाइन करने के बाद हम इसे कट कर लेंगे। सबसे पहले ये जो बीच वाली लाइन है इसको हम कट करेंगे। उसके बाद साइड वाली लाइंस को इस तरह से कट करना है और थोड़ा सा जो पेपर है उसको छोड़ देना है, जिस तरह से हम इसे इस तरह अनफोल्ड और फोल्ड कर पाएँ। इधर की जो लाइन्स है इनको भी हम कट कर लेंगे। कट करने के बाद देखिए यहाँ पर फैब्रिक की दो लेयर्स मैंने लिए, इसके ऊपर हम अपना जो पैटर्न है उसको रखेंगे और इस तरह से इसे हम पिन से अटैच कर देंगे। पिन से अटैच करते हुए हम इसे एडजस्ट करना है, जितना भी हमें फैब्रिक चाहिए, जितनी भी हमें कपड़े की लेंथ चाहिए उसके अकॉर्डिंगली, और इस तरह हम इसे पिन करते जाएंगे। इसके बाद दोनों साइड पर मैं मार्जिन मार्क करूंगी और यहाँ पर इन दोनों पॉइंट्स को इस तरह जो कर्व शेप है इससे मैं मिला दूंगी और इसको हम कट कर लेंगे। आप इस पैटर्न को जितना ज़्यादा एक्सपैंड करोगे, जितना ज़्यादा फैलाओगे, आपकी जो फैब्रिक है उसकी लेंथ उतनी ही ज़्यादा हो जाएगी और उतने ज़्यादा गैदर्स बनेंगे आपकी स्लीव में, उतनी ज़्यादा फुलर आपकी स्लीव लगेगी। देखिए मैंने इसे कट कर लिया है और कट करने के बाद इसे मैं इस तरह से फोल्ड करूंगी और फोल्ड करने के बाद यहाँ जो मिड पॉइंट है इसे मैं इस तरह से एक नॉच लगा दूंगी। नॉच लगाने के बाद इसे हम अनफोल्ड कर लेंगे और अनफोल्ड करने के बाद दोनों साइड जो रॉन्ग साइड है अंदर के साइड पर इस तरह से इसे पलट कर और हम यहाँ पर इसे अभी पिन से अटैच कर देंगे और इस पे हम सिलाई लगा देंगे। इस तरह से एज को हेम करने के बाद जो फिटिंग की स्टिच है वो भी हम यहाँ पर लगा देंगे स्लीव में। इस तरह से देखिए मैंने इसको स्टिच कर लिया है और यहाँ पर हम इसे अटैच करेंगे हमारे क्रॉप टॉप में इस तरीके से। तो सबसे पहले हम ये जो क्रॉप टॉप है इसको उल्टा कर लेते हैं।
उल्टा करने के बाद यहाँ पर देखिए जो हमने नॉच लगाया था मिडल पॉइंट के लिए हम उसको लेंगे और उसके बाद ये जो शोल्डर की सिलाई है हमारे क्रॉप टॉप की, वहाँ पर इसे हम अटैच कर देंगे पिन से। इसके बाद जो हमारी फिटिंग की सिलाई है स्लीव की, उसको हम अटैच करेंगे जो फिटिंग की सिलाई है blouse की उसके साथ और इस तरह इन दोनों को भी हम अटैच कर देंगे। इस तरीके से देखिए हमारे पास दोनों साइड आधा आधा जो कपड़ा है स्लीव का वो मिल जाएगा। अब इस स्लीव के कपड़े को हम प्लीट्स बनाना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ देखिए इस तरीके से बाहर के साइड मैंने इस तरह इसे फोल्ड करके और इसे अटैच कर दिया है पिन के साथ। आपका जितना भी फैब्रिक है एक साइड में, उससे आपके जितने भी गैदर्स बनते हैं या जितनी भी प्लीट्स बनती हैं, आप उनको यहाँ पर बना लीजिए। हाफ हाफ इंच का यहाँ पर मैं गैप दे रही हूँ अराउंड और इस तरह से बनाती जा रही हूँ यहाँ पर प्लेट्स और इसे अटैच करते जा रही हूँ मैं पिन के साथ। देखिए लास्ट प्लेट बनाते टाइम हमें ध्यान रखना है कि जो कपड़ा बचा हुआ है वो इनफ है यहाँ पर सिलाई के लिए। इसे भी यहाँ पर हमें ध्यान में रखना है और इसे मैं अटैच कर दूँगी पिन के साथ। ये साइड कंप्लीट होने के बाद जो अदर साइड है उस पर भी हम इसी तरीके से, जैसे यहाँ पर चार प्लेट हमने बनाई है तो उस साइड पर भी, अदर साइड पर भी हम चार प्लेट बनाएंगे। ये देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर प्लेट्स बना ली हैं, दोनों साइड पे इक्वल प्लेट्स मैंने बनाई हैं। इसे स्टिच करने के बाद फाइनल लुक कुछ इस तरीके से स्लीव्स का। आप इसे अपने क्रॉप टॉप या फिर कुर्ते वगैरह में अटैच कर सकते हैं। आपको ये video कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। Do like, share and subscribe to the channel. Thank you for watching.